हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ आपका होस्ट ब्रह्मदेव। फ्रेंड्स, भारत के मैदानी इलाकों में बसंत के महीने बड़े सुहावने होते हैं। कड़कड़ाती ठंड की समाप्ति के साथ ही ऐसा लगता है मानो पूरी प्रकृति एक लंबे नींद के बाद जाग रही हो। हर तरफ बाहर ही बाहर नजर आती है। पेड़ पौधों में नई कोपलें फूटने लगती हैं। हरी हरी पत्तियों के आगमन के साथ रंग बिरंगे फूलों से पौधे लद जाते हैं। इस समय न तो ज़्यादा ठंड और न ही ज़्यादा गर्मी होती है। मौसम भी एकदम गुलाबी होता है, इसलिए पूरा वातावरण जीवंत और प्राणों से ओतप्रोत रहता है। सामान्यतः फरवरी के मध्य से अप्रैल तक बसंत की बहार कायम रहती है, परंतु इसके बाद पहले सूखी गर्मी और बाद में नमी युक्त गर्मी के साथ सूरज का प्रचंड ताप सबको बेहाल कर देता है। इंसानों के साथ साथ पेड़ पौधों का भी बुरा हाल हो जाता है। खासकर सूखी गर्मी वाले महीनों में बसंत में खिलने वाले ज़्यादातर फूल वाले पौधे सूख जाते हैं। मौसम की मार के कारण चारों ओर सुस्ती और वीरानगी छाने लगती है। पेड़ पौधों को भी ऐसे समय में अतिरिक्त देखभाल की आवश्यकता होती है, परंतु बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो गर्मी को एंजॉय करते हैं और अपने आप को हरा भरा बनाए रखने के साथ ही ढेर सारे फूल प्रोड्यूस करते हैं। परंतु गर्मी के महीनों में फूल देने वाले ऐसे पौधों को बसंत के आखिरी चरण यानी मार्च अप्रैल के महीनों में ही तैयार करना पड़ता है। अगर एनुअल प्लांट्स है तो उसके बीज या छोटे-छोटे पौधों को मार्च अप्रैल में ही लगाना पड़ता है, जबकि पेरेनियल प्लांट्स के लिए मार्च अप्रैल के महीने उनकी प्रूनिंग और रिपोर्टिंग के होते हैं, ताकि गर्मी आने तक नई ग्रोथ के साथ वे फ्लावर्स प्रोड्यूस करने में भी सक्षम हो सके। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रचंड गर्मी में भी भरपूर फूल देने वाले लेकिन उगाने में इजी और बहुत कम देखरेख की ज़रूरत वाले पंद्रह बेहतरीन फूलों वाले एनुअल और पेरेनियल पौधों के बारे में जानकारी दूँगा। प्रचंड गर्मी और पूरे दिन की धूप को बर्दाश्त करते हुए ज़बरदस्त फ्लावरिंग करने वाला मेरी लिस्ट का सबसे पहला पौधा है सदाबहार का। इसे अंग्रेजी में विनका या पेरीविंकल के नाम से जाना जाता है। छोटे आकार के इस झाड़ीनुमा प्लांट में पांच पंखुड़ियों वाले आकर्षक फूल खिलते हैं। फूल के रंग गुलाबी, सफ़ेद, लाल, जामुनी इत्यादि हो सकते हैं। चमकदार हरे पत्तों वाला यह प्लांट औषधीय गुणों से भी युक्त है। इसे आप बीजों से भी ग्रो कर सकते हैं। हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि मिट्टी में गिरे हुए बीजों के कारण मार्च अप्रैल में इसके पौधे खुद ब खुद उग जाते हैं। साधारण तौर पर यह एक एनुअल प्लांट है, क्योंकि फ्रीजिंग टेम्परेचर में यह सर्वाइव नहीं करता। लेकिन ट्रॉपिकल या सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में यह एक पेरेनियल प्लांट की तरह ही ग्रो होता है।
सर्दी के दिनों में इसमें फूल खिलना कम हो जाते हैं और फूल के साथ पत्तियों का आकार भी छोटा हो जाता है। लेकिन गर्मी आते ही यह प्लांट फिर से पहले जैसी स्थिति में आ जाता है और पूरी गर्मी फूलों से भरा रहता है। इसे पॉट में उगाने के लिए वेल ड्रेन्ड फर्टाइल मिट्टी का इस्तेमाल करना चाहिए। शुरुआत में इसे कम पानी की ज़रूरत होती है, लेकिन एक बार जब यह खुद को इस्टेब्लिश कर लेता है, तब हर परिस्थिति में अपने आप को ढाल लेता है। हॉट समर में भरपूर मात्रा में रंग बिरंगे फूल प्रोड्यूस करने वाला जो मेरा दूसरा प्लांट है, वह है जीनिया। यह एस्टरेसिया फैमिली का एक एनुअल प्लांट है जो अप्रैल से अक्टूबर तक कई चमकीले रंगों में और उनके शेड्स में फ्लावर्स प्रोड्यूस कर सकता है। यह एक इजी टू ग्रो प्लांट है और इसके फूल अपने आकर्षक बनावट और चमकीले रंगों के कारण हमिंग बर्ड्स और तितलियों को भी खूब आकर्षित करते हैं। इसको सीड्स के थ्रू मिड फरवरी से लेकर अप्रैल तक उगाया जा सकता है। इसके छोटे प्लांट्स आपको कई रंगों में मार्च अप्रैल के महीनों में नर्सरी में मिल जाते हैं। जीनिया की ड्वार्फ वैरायटी सिर्फ छः इंच लंबी हो सकती है, जबकि इसकी कुछ प्रजाति तीन फीट तक लंबी होती है। इसके फूलों की साइजेज भी प्रजाति के अनुसार छोटी और बड़ी हो सकती है। इसे अच्छी तरह ग्रो करने के लिए वेल ड्रेन्ड और फर्टाइल मिट्टी के साथ पूरे दिन की सनलाइट की ज़रूरत होती है। फ्रीजिंग टेम्परेचर या अत्यधिक ठंड को यह प्लांट टॉलरेट नहीं कर पाता और इसलिए इसे हर साल नए सिरे से उगाना पड़ता है। फ्रेंड्स, चिलचिलाती धूप और अत्यधिक गर्म मौसम में भी पिंक, पर्पल, रेड, ऑरेंज और व्हाइट आदि कलर्स के आकर्षक फूल प्रोड्यूस करने वाला मेरी लिस्ट का तीसरा प्लांट है कॉस्मोस का। कम ठंडे या गर्म जगहों के लिए यह एक पेरेनियल प्लांट है, जबकि ज़्यादा ठंडी वाली जगहों में इसे एनुअल्स के तौर पर उगाया जाता है। इसके आकर्षक फूल मधुमक्खियों, तितलियों और हमिंग बर्ड्स को खूब आकर्षित करते हैं। इसकी अलग-अलग प्रजाति के पौधे एक फीट से लेकर छः फीट तक लंबे हो सकते हैं। इसे आप कम उपजाऊ और अच्छी ड्रेनेज वाली मिट्टी में आसानी से उगा सकते हैं। यह गर्म और सूखे की स्थिति को भी अच्छी तरह बर्दाश्त कर लेता है। बसंत में इसे बीजों के द्वारा उगाया जाता है। ओवर वाटरिंग और ओवर फर्टिलाइजेशन से इस प्लांट को खतरा रहता है। ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग के लिए इसे भरपूर सनलाइट की आवश्यकता होती है। बेहतरीन Summer flowering plants की मेरी लिस्ट का चौथा प्लांट है पोर्टुलेका या टेन ओ क्लॉक। इसे आप समर सीजन का फ्लावरिंग मशीन भी कह सकते हैं। यह एक सक्यूलेंट फैमिली का प्लांट है और इसकी वाटर रिक्वायरमेंट काफ़ी कम होने के कारण सूखे की स्थिति को अच्छी तरह झेल सकता है। इसकी हाइट छोटी और फैलने की प्रवृत्ति के कारण हैंगिंग पॉट के लिए भी यह एक आइडियल प्लांट है। पिंक कलर के अलावा इसकी हाइब्रिड प्रजाति के और भी बहुत सारे प्लांट्स अनेकों चमकीले कलर्स में अवेलेबल रहते हैं। इसे बीजों के द्वारा और कटिंग के द्वारा भी आसानी से प्रोपगेट किया जा सकता है। यह एक एनुअल flowering प्लांट है क्योंकि अत्यधिक ठंड की स्थिति में यह गलकर नष्ट हो जाते हैं। लेकिन मार्च अप्रैल के महीनों में गर्मी बढ़ने पर फैले हुए बीजों के कारण इसके पौधे स्वतः ही उग जाते हैं।
इसके फ्लावर्स तभी खिलते हैं जब सूरज की सीधी रोशनी इनके ऊपर पड़ती है। सूरज की रोशनी कम होने, होते ही फ्लावर्स अपने आप को फोल्ड कर लेते हैं, इसलिए यह एक फुल्ली आउटडोर प्लांट है। पट्टुलेका को वेल ड्रेन्ड सॉइल की ज़रूरत होती है और इसे छोटे पॉट में भी आसानी से उगाया जा सकता है। फ्रेंड्स, गर्मी और सूरज की रोशनी को प्यार करने वाला मेरी लिस्ट का पांचवा बेहतरीन flowering प्लांट है मॉर्निंग ग्लोरी। यह इपोमोइया जीनस का प्लांट है जिसकी लगभग 600 प्रजाति उपलब्ध हैं। मॉर्निंग ग्लोरी एक क्लाइंबिंग प्लांट है और ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में यह हर जगह पाया जाता है। इसके पत्ते हार्ट शेप वाले होते हैं और इसमें पर्पल, पिंक या वाइट कलर के ट्रम्पेट की तरह दिखने वाले फ्लावर्स लगते हैं। मॉर्निंग ग्लोरी के फूल तभी खिलते हैं जब सूरज की रोशनी मिलती है। डायरेक्ट सनलाइट नहीं मिलने पर इसके फ्लावर्स अपने आप को फोल्ड कर लेते हैं। इसमें बीज भी खूब बनते हैं और इसी वजह से इसे बार-बार उगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जाड़े में अत्यधिक ठंड से मॉर्निंग ग्लोरी का पौधा गलकर नष्ट हो जाता है, लेकिन गर्मी की शुरुआत होते ही इसके प्लांट जहाँ तहाँ खुद ब खुद उगते रहते हैं। मध्यम आकार के पॉट में और वेल ड्रेन्ड सॉइल में इसे आसानी से उगाया जा सकता है। चूँकि यह एक क्लाइंबिंग प्लांट है, इसलिए ऊपर चढ़ने के लिए इसे ट्रेलिस या किसी सहारे की ज़रूरत पड़ती है। फ्रेंड्स, अब तक मैंने पांच ऐसे बेहतरीन Summer flowering plants के बारे में बताया जो एनुअल्स के तौर पर उगाए जाते हैं, यानी उन्हें हर साल गर्मी की शुरुआत से पहले फिर से उगाना पड़ता है। अब आगे दस ऐसे बेहतरीन Summer flowering plants के बारे में बताऊंगा जो पेरेनियल्स के तौर पर उगाए जाते हैं, यानी जिन्हें बार-बार उगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और जो आपके गार्डन का परमानेंट हिस्सा होते हैं। परमानेंट Summer flowering plants की लिस्ट का पहला और इस कड़ी का छठा बेहतरीन प्लांट है बोगनविलिया का। यह एक सन और हीट लविंग प्लांट है जो सूखे की स्थिति को भी अच्छी तरह झेल सकता है। यह एक छोटे श्रब की तरह या लता की तरह तेज़ी से फैल सकता है, लेकिन प्रूनिंग के द्वारा पॉट में इसके लेंथ को कंट्रोल करके रखा जा सकता है। यह एक एवरग्रीन flowering प्लांट है और इसमें लाल, नारंगी, पीले, गुलाबी, सफ़ेद आदि कलर में फूल खिलते हैं। इसका potting soil well drained, porous और ढीला ढाला होने के साथ ऑर्गेनिकली रिच हो तो यह बहुत ही अच्छी तरह ग्रो करता है। इसके पॉट में पानी का ठहराव बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसमें लगातार फूल खिलने के लिए छः से आठ घंटों की सीधी सनलाइट की ज़रूरत होती है। एक लो मेंटेनेंस प्लांट होने के कारण सभी गार्डनर्स की यह पहली पसंद है। फ्रेंड्स, अब इस कड़ी का अगला एवरग्रीन flowering प्लांट जो विंटर को छोड़कर बाकी के हर महीनों में फ्लावरिंग करने की क्षमता रखता है वह है हिबिस्कस यानी गुड़हल। इसके बहुत सारे हाइब्रिड्स अनेकों रंगों में उपलब्ध हैं और हर ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में इसे ऑर्नामेंटल flowering प्लांट के तौर पर बड़े प्यार से उगाया जाता है। इसे उगाने के लिए वेल ड्रेन्ड और ऑर्गेनिकली रिच सॉइल की ज़रूरत होती है। इसे दोबारा पानी तब दें जब मिट्टी की ऊपरी परत ऊपर से सूख चुकी हो। नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र गुड़हल को बहुत भाता है। समय समय पर ब्रांच की प्रूनिंग करते रहने से गुड़हल के शेप और साइज को अच्छी तरह मेंटेन करने में मदद मिलती है।
प्रूनिंग से नई ग्रोथ होती है और फ्लावर्स की संख्या भी बढ़ती है। हिबिस्कस को गर्म जगह पर ऐसी जगह उगाएँ जहाँ कम से कम सिक्स आवर्स की डायरेक्ट सनलाइट मिलती हो। हिबिस्कस के बाद इस करी का अगला परमानेंट flowering प्लांट जो गर्मी और सूरज की रोशनी को बेहद पसंद करता है, वह है अडेनियम, जिसे डेजर्ट रोज़ भी कहते हैं। बहुत ही आकर्षक दिखने वाला, मोटे तने, चमकीले हरे पत्ते और रंग बिरंगे फूलों वाला एडेनियम एक सक्यूलेंट flowering प्लांट है। अप्रैल से लेकर नवंबर तक एडेनियम में फ्लावरिंग होती रहती है। केवल सर्दी के दिनों में यह डोरमेंट हो जाता है और इसके सारे पत्ते भी नीचे गिर जाते हैं। एडेनियम के बहुत सारे हाइब्रिड्स उपलब्ध हैं जिनमें अलग अलग रंगों वाले फूल खिलते हैं। अडेनियम को उगाने के लिए बहुत ही अच्छे ड्रेनेज वाली ऐसी मिट्टी चाहिए जिनमें पानी का ठहराव बिल्कुल भी ना होता हो। सक्कुलेंट प्लांट होने के कारण रेनी सीजन में और विंटर में इसका विशेष ध्यान रखना पड़ता है। रेगुलर इंटरवल पर फंगीसाइड का छिड़काव करते रहने से और ओवर वाटरिंग को अवॉइड करने से एडेनियम को रूट रॉट से बचाया जा सकता है। सर्दी में एडेनियम को पानी और फर्टिलाइजर की सप्लाई पूरी तरह रोक देनी चाहिए। Summer flowering plants की मेरी लिस्ट का नौवां सबसे अच्छा प्लांट है मोगरा या जैस्मिन का, जो सफ़ेद रंग वाले हाईली सेंटेड फ्लावर्स प्रोड्यूस करता है। मोगरा या जैस्मिन के फ्लावर्स का सुगंध काफ़ी इंटेंस लेकिन बहुत ही प्लीजिंग होता है और तोड़ने के बाद भी इसके फूल की ताजगी लंबे समय तक बरकरार रहता है। मोगरा एक मेडिसिनल प्लांट भी है और इसके परफ्यूम का इस्तेमाल एरोमा थेरेपी में भी किया जाता है। मोगरा में अप्रैल से नवंबर तक फ्लावरिंग होती रहती है। सामान्य तौर पर मोगरा एक फैलने वाली लता के रूप में विकसित होता है, लेकिन प्रूनिंग के द्वारा इसे झाड़ीनुमा प्लांट में कन्वर्ट किया जा सकता है। मोगरा को वेल ड्रेन्ड और मॉइस्ट सॉइल के साथ गर्मी और सीधी सनलाइट की ज़रूरत होती है। इसकी मिट्टी में ऑर्गेनिक मैटर की मात्रा भरपूर होनी चाहिए। ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग के लिए मोगरा को फास्फोरस और पोटेशियम रिच फर्टिलाइजर का डोज रेगुलर इंटरवल पर देना ज़रूरी होता है। विंटर में मोगरा को डोरमेंट रखना चाहिए। फ्रेंड्स, Summer सीजन में भरपूर फ्लावरिंग करने वाला मेरी लिस्ट का दसवां प्लांट है चांदनी या तगर, जिसे क्रेप जैस्मिन या मिल्क फ्लावर के नाम से भी जाना जाता है। दुधिया सफ़ेद रंग के फूलों वाले इस प्लांट को ट्रॉपिकल या सब ट्रॉपिकल रीजन में बहुतायत में उगाया जाता है। इसके फूल सिंगल या मल्टीपल पेटल वाले हो सकते हैं, जिनमें खुशबू लगभग ना के बराबर होती है, लेकिन दुधिया सफ़ेद फूलों से लदे होने के कारण एक ऑर्नामेंटल flowering प्लांट के तौर पर यह एक शानदार प्लांट है। अप्रैल से अक्टूबर के बीच इसमें बारी बारी से ज़बरदस्त फ्लावरिंग होती है। इसे अच्छी तरह से ग्रो करने के लिए छः से सात घंटे की सनलाइट की ज़रूरत होती है। इसे वेल ड्रेन्ड और हल्के मॉइस्ट रहने वाले ऑर्गेनिकली रिच सॉइल में उगाना चाहिए तथा Summer सीजन में हर महीने रेगुलर बेसिस पर नाइट्रोजन और phosphorus rich organic fertiliser देते रहना चाहिए। सर्दी में इस प्लांट को डॉर्मेंट रखना चाहिए।
गर्मी और सूरज की रोशनी को बेहद पसंद करने वाला मेरी लिस्ट का ग्यारहवां प्लांट है प्लूमेरिया या चंपा का। सफ़ेद रंगों के अलावा इसके सुगंधित फूल और भी कई रंगों में गर्मी की शुरुआत से लेकर पतझड़ के मौसम तक खिलते रहते हैं। इसकी कई प्रजातियाँ हैं जो छोटे आकार से लेकर बड़े पेड़ का आकार भी धारण कर सकते हैं। प्लूमेरिया एक सक्यूलेंट की श्रेणी का प्लांट है, जिसकी वाटर रिक्वायरमेंट काफ़ी कम होती है और यह सूखे की स्थिति को भी अच्छी तरह झेल सकता है। इसकी कई प्रजाति को कंटेनर में भी आसानी से ग्रो किया जा सकता है। इसका पॉटिंग मिक्स बहुत ही अच्छे ड्रेनेज वाला और ऑर्गेनिकली रिच होना चाहिए। इसके पॉट में पानी का ठहराव इसके लिए घातक होता है। प्लूमेरिया में अच्छी फ्लावरिंग के लिए छः से आठ घंटों की डायरेक्ट सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है। फ्रेंड्स, समर सीजन का मेरा अगला फेवरेट flowering प्लांट है कैन्ना लिली का। कैन्ना लिली के बड़े बड़े चमकीले पत्तों के बीच से होते हुए लाल, नारंगी, पीले या इनके कॉम्बिनेशन वाले रंगों में एक बड़े से फ्लावर स्टॉक में फूल खिलते हैं, जो देखने में बड़े ही मनमोहक लगते हैं। इसके फ्लावर स्टॉक में बारी बारी से फूल खिलते हैं और कई दिनों तक तरोताज़ा बने रहते हैं। कैना के पौधे अदरक की तरह के गांठों से निकलते हैं। सॉइल के अंदर इनकी नई नई गांठें बनती रहती है और प्लांट मल्टीप्लाई भी होता रहता है। कैना को उगाने के लिए वेल ड्रेन्ड, सॉफ्ट, पोरस और मॉइस्ट रहने वाले मिट्टी की ज़रूरत होती है। सूखी गर्मी में इसे रेगुलर वाटरिंग की ज़रूरत पड़ती है। जाड़े में इस प्लांट का ऊपरी भाग पूरी तरह सूख सकता है, जबकि गांठें या राइजोम्स मिट्टी के अंदर सुरक्षित रहती हैं। बसंत आने पर कैना की गांठों से पुनः नए प्लांट्स ग्रो करते हैं और अप्रैल से अक्टूबर तक फ्लावर्स प्रोड्यूस करते रहते हैं। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में जहां वातावरण में गर्मी के साथ नमी की मौजूदगी होती है, पेंटास एक बेहतरीन flowering प्लांट है। यह एक छोटे झाड़न झाड़ीनुमा पौधे के रूप में विकसित होता है और पौधे के ऊपरी भाग में पिंक, पर्पल, सफ़ेद आदि कलर्स में फूल क्लस्टर में खिलते हैं, जो दिखने में काफ़ी खूबसूरत होते हैं। पेंटास को बसंत के लास्ट फेज में 10 से 12 इंच के पॉट में आप लगा सकते हैं। वैसे तो पेंटास एक पेरेनियल प्लांट है, लेकिन हर दो तीन साल के बाद इसकी कटिंग से नया पौधा तैयार कर लेना चाहिए। पेंटास को फुल सनलाइट वाली ऐसी जगह पर रखें जहां दोपहर के बाद छाया आ जाती हो। पेंटास को वेल ड्रेन्ड और ऑर्गेनिकली रिच सॉइल में उगाएं और ओवर वाटरिंग को अवॉइड करें। फ्रेंड्स, Summer flowering plants की इस लिस्ट में अगला जो बेहतरीन flowering प्लांट मैंने आपके लिए चुना है वह है इक्सोरा। हिंदी में इस प्लांट को रुकमणी भी कहा जाता है। यह एक सन लविंग प्लांट है और सर्दी के दिनों को छोड़कर बाकी सारे समय इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। इक्सोरा की खूबसूरती यह है कि इसके फूल क्लस्टर में आते हैं और छः से आठ हफ्तों तक चलते हैं। इक्सोरा का, का सबसे पॉपुलर कलर लाल है, लेकिन यह और भी दूसरे कलर जैसे येलो, ऑरेंज, पिंक, वाइट आदि में अवेलेबल है। इक्सोरा को छः से आठ घंटे की सनलाइट देना चाहिए। इसे उगाने के लिए वेल ड्रेन्ड और स्लाइटली एसिडिक सॉइल की ज़रूरत होती है। इक्सोरा की मिट्टी में वाटर लॉगिंग नहीं होना चाहिए, लेकिन इसका सॉइल हमेशा मॉइस्ट रहे तो यह अच्छी तरह ग्रो करता है।
फ्रेंड्स, अब आखिर में जो पंद्रहवां Summer flowering plant मैंने आपके लिए सिलेक्ट किया है उसका नाम है अलामंडा। अलामंडा का नाम भले ही मैंने सबसे लास्ट में लिया है, लेकिन ट्रॉपिकल रीजन का यह सबसे popular evergreen ornamental flowering plants में से एक है। इसमें घंटी नुमा पीले रंग के फूल खिलते हैं जो दिखने में बेहद आकर्षक लगते हैं। यह बेसिकली एक क्रीपिंग वाइन यानी फैलने वाली लता है। इसके बहुत सारे हाइब्रिड्स भी हैं जिनमें और भी अलग-अलग कलर के फूल खिलते हैं, लेकिन येलो कलर सबसे पॉपुलर है। अलामंडा गर्मी और नमी वाले मौसम में बहुत तेज़ी से बढ़ता है और इसमें ज़बरदस्त फ्लावरिंग भी होती है। अलामंडा की ड्वार्फ वैरायटी को आप पॉट में भी लगा सकते हैं। इसकी ड्वार्फ वैरायटी को बुश अलमंडा के नाम से जाना जाता है। इसके फूल हनी बी, हमिंग बर्ड्स और दूसरे पॉलिनेटर्स को खूब आकर्षित करते हैं। विंटर में इस प्लांट को डॉर्मेंट कंडीशन में रखना चाहिए। फ्रेंड्स, मैंने जितने भी Summer flowering plants के बारे में आपको बताया है उनमें से ज़्यादातर की डिटेल्ड वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक बटन को दबाकर अपनी पसंदगी जाहिर करें। गार्डनिंग से रिलेटेड इसी तरह के ढेरों इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए citygardening चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। प्रश्न पूछने के लिए आप कमेंट बॉक्स का उपयोग कर सकते हैं। आगे आने वाला समय आपके लिए शुभ हो। Thank you for watching.